हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू बूस्ट टॉटोरियोल में आप सभी का स्वागत है इसमें आज हम लोग पार्ट 11 को कंटिन्यू करेंगे जिसमें हम लोग मैत का कुछ बेसिक फंक्सन्स देखेंगे किस तरीके साम लोग मैत के फंक्सन्स को यूज करते हैं पाइफन में और बह जो भी लोग नए होंगे चैनल पर अपर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को स्टाट करने सफ़रे वीडियो को लाइक कर दें चलते हैं हम लोग अपने पाइफन सेल पे और देखते हैं कुछ कोडिंग को ठीक है तो यहां पर कुछ हम लोग मैत फंक्सन का यू अब माल जो यहां पर डूंड करना है रहूं का यूज करा आप रहूंड कर हूंत सब्सक्राइब तो 45.4 अगर देंगे यहां पर तो क्या हो गया यह निएरेस जो इंटीजर है वहां पर ले जाएगा आपको यानि 45 यह कर देगा इसका वैल्यू अगर 5 रहता तो 46 कर देता या 5 से ज्यादा रहता तो भी 46 कर देता या 5 से कम रहेगा या 5 या 5 तो आपको कहां लिके जाएगा वह नेक्स्ट इंटीजर के पास ले जाएगा ठीक है तो देखें यह हो गया अगर यहां पर इसको हम लोग यह कर देते है 45.5 कर देंगे तो यह 46 इसका वैलू कर देगा तो गाइस कुछ तो ऐसे functions होते हैं जिसका डिरेक्टली आप यूज़ कर पाते हैं लेकिन कुछ फंक्शन जैसे मालेज़े यहां पर मालीजे आप निकालने है 16 रूट तो चार होता है इसको अगर आप calculate करेंगे तो यहां पर error आजाएगा क्योंकि यह क्या कहाएगा कि name जो sqrt है यह defined नहीं है तो इसके लिए हम लोग जो भी अगर वना वनाया math का जो भी है module यूज़ करना है तो उसको पहले हम लोग को इंपोर्ट करना पड़ता अपने प्रोग्राम में ठीक है तो उसको हम लोग इंपोर्ट कर देंगे इंपोर्ट कर देंगे क्या math को इंपोर्ट कर देंगे ठीक है अब इंपोर्ट करने के बाद हम लोग उसी जोगा यूज कर सकते हैं जैसे मालेजी आप कैसे करेंगे math.sqrt अब math.sqrt कर देंगे और मालेजी 16 का square root निकालेंगे तो यह क्या कर देगा 4.0 यानि यह क्या किया हमारा यह हमारा root निकाल दिया, square root निकाल दिया अब उसी तरीके से अब देखिए मालेजी अब थोड़ा सा round off करते हैं हम लोग किस तरीके से करेंगे rounding off में देखिए अब क्या होता है यहाँ पर एक math यहाँ पर देखिए थोड़ा सा my function का नाम देदाता हूं कौन सा use करना है कौन सा module यूज करना है CIL यानि ceiling module का use करना यह वाले module को आप लोगो यूज करना है तो इसका मतलब होता क्या है इसका use कप करने यह क्या करता है यह round करता है किसी भी number को करेगा nearest integer यानि यह अगर यहां पर हमारा ceiling value 45 पॉइंट कुछ भी देंगे value तो यह सील कर देंगे CIL यह 46 कर देगा ठीक है यानि ceiling next value पर ले जाएगा तो देखते हैं इसको करके ठीक है तो इसको यूज करने के लिए हम लोग मैथ करेंगे math.ceil यूज करेंगे हम लोग और ceil यूज करेंगे 45.2 करेंगे यह value क्या करेगा 46 कर देगा क्योंकि यह next value तक ले जाएगा ceiling तक ले जाएगा अगर इसी को हम लोग यूज कर देते है math.floor math.floor यूज करेंगे और 45.2 कर देंगे तो यह nearest जो भी हमारा इस जो nearest value हो जाएगा जैसे माले जे यह तो ceiling सबसे next value को कर दिया और यह round-off कर देता है लास्ट इंटीजर क्या हो सकता है तो 45 के लाके इसको छोड़ देगा चाहे आप इसका value कुछ भी देदे math.floor देदी है और माले जे आप 45.9 भी कर दें 45.999 भी कर दें तो भी इसका value आपको 45 ही देगा क्योंकि आप floor का युज कर रहा है ठीक है तो इस तरी कैसे करके floor और इसका आप सिल्क का यूज कर सकते हैं और multiple function का यूज कर सकते हैं जैसे मालनी जी क्या कर सकते है अन्हें multiple function का एक साथ जैसे माल लेजे अभी आप यूज कर रहे है math. 12 दॉर्ट माली क्या value यह आ गया, pi आप जानते हैं, 22 बटा साथ जो होता है, यह value आ गया, अगर माल लिजे इसको rounding up करना है, सिधा क्या कर सकते हैं, math.ceil अगर करना है, ceiling तक ले जाना है, bracket में फिर से हम लोग करना पड़ेगा, math.pi यहाँ पे, तो क्या होगा, यहाँ पे, pi क्या value निकल के आ कर दिया, अगर यहाँ पे हम लोग क्या करते है, math.ceil कर देते, और यहाँ पे हम लोग क्या कर देते, math.pi, ceil नहीं करेंगे, अभी इस पार हम लोग floor कर देते हैं, तो floor क्या कर देगा, nearest जो last integer है, वहाँ तक लाएगा, तो यह कर देगा 3 इसका value, ठीके गई, तो इस तरीके कर देगा, इसके अलावा और सारा बहुत सारा function है, जैसे SQRT के बारे में हम लोग देख लेते हैं, देख चुके हैं, यहाँ पे SQRT function का, इसी तरीक से math, ceiling और floor का भी देख लिए, मान लेजे, factorial, factorial निकालता है, जैसे factorial में हम लोग example में क्या होता है, जैसे मान लेजे, factorial अ into 2 into 1, यह करके value, यानि इसका value क्या जाएगा, 120 आ जाएगा, तो direct इसको mathematical function से अगर निकालना है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, और इस value को अगर assign भी करना है, तो भी assign भी कर सकते हैं, जैसे X is equal to mileage, यहाँ पर math कर दिए, और dot factorial, math dot factorial कर दिए, ठीक है, math dot factorial और value निकाल देते है 5 का, तो देखिए, यहाँ पर X में वो value आ गया, अगर यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, print कर देते हैं, X का value को, तो यहाँ पर आ जाएगा 120, ठीक है, तो factorial निकाल सकते हैं, इस तरीके से, math के साथ, math के साथ, power use करना है, ती-o-wer, power function का use करना है, यहाँ तो आप यूज कर सक नहीं निखते है, p-o-w होता है, तो इस तरीके से, आप लोग करके यह निकाल सकते है, value, निकल गया, power rescue निकल गया, floor भी निकल गया, factorial भी आप लोग सिख लिए, कैसे निकलते हैं, ठीक है, math.ceiling.py का यह value आप लोग सिख लिए, किस तरीके से निकलते है, अब कुछ value होता ह जैसे मानले यहां पर एक चीज़, अगर negative value लेते हैं, यहां पर ceiling में तो क्या होता, जैसे मानले यहां पर math कर दिये, dot ceil कर दिये, और थोटा सा समझने वाली बात है, मानले यहां पर minus 45 कर दिये, यहां कुछ भी कर दिये, 45.2 कर दिये, अब आप समझते हैं, कि ceiling का value क्या हो हो जाएगा, यानि बड़ा value हो जाएगा, यानि 44 लाएगा, सोरी, यहां पर 45, हां सोरी, इसका जो ceiling next हो जाएगा, क्या हो जाएगा, 45 ही होगा, अगर यहां पर math dot floor कर दे, math dot floor कर दे यहां पर, और minus, इसी चीज़ को रख दे, minus 45.2 कर दे, तो यह क्या कर देगा हमारा, floor मतल बता है, क्योंकि यह negative में हम लोग चल रहा है, इसलिए यह ऐसा हो जा रहा है, ठीक है, तो इस तरीके से करके math function का, अब कुछ absolute, absolute का अगर यूज़ करना है, जैसे absolute का अब directly भी यूज़ कर सकते हैं, या आप function के साथ भी कर सकते हैं, जैसे math dot abs, absolute का यूज़ करेंगे, यहा absolute value क्या होगा, 45, 7, 8 हो गया, क्योंकि minus को यह हटा देगा, absolute मतलब exact value होता है, तो exact value किसी भी चीज़ के, जैसे 45 point यह हो गया, इसका value क्या होगा, exact यही value हो जाएगा, तो इस तरीके से करकर के, आप लोग देखिए क्या क्या सिख लिए, आप लोग SQRT सिख लिए, क्या क्य import कर देंगे हम लोग, import कर देंगे math को, ठीक है, as करके, as math को import करते है, माल लेजे सिर्फ m यूज़ करना चाहे है, तो ऐसे कर सकते है, ठीक है, अब देखिए क्या करेंगे, अगर माल लीजिया, यहाँ पर हम लोग लिख देते है, m.sqrt, m.sqrt, और आप 25 निकालेंगे, तो अब उसी से उसको call कर सकता है, मतलब एक तरीके से इसका यह object बन गया, ठीक है, तो m.ceil का use करेंगे, जैसे ही यहाँ पर हम लोग कोई number लिखेंगे, यह कर देंगे, तो क्या हो जाएगा, इसका next value, यानि 40, 1543 यह value कर देगा, ठीक है गाईज, तो यह इस तरीके से करके, हम हम लोग वहीं सारे math functions का use कर चुके है, साथ ही साथ, और भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे m. मानलिज यह sign का value, sign, sign theta का value कितना होता है, तो यह था आज का हमारा लेक्चर अगर वुडियो अच्छा लगए तो प्लीज वुडियो को लाइप करें प्रैक्टिस करें आप लोग हमेशा पाइथन कोडिका बहुत ही असान होता है ठीक है गाइज चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू फो वाचिंग